JKBOPEE की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी NEET UG MBBS BDS aspirants के रिगार्डिंग। जैसे कि आप लोगों को पता है JKBOPEE ने आपका यूटी पीएमएल जारी किया था कुछ दिन पहले एंड आप लोगों ने अपनी यूटी की रैंक देखी होगी। अब एस्पिरेंट्स इंतज़ार कर रहे थे कि ONLINE COUNSELLING कब से स्टार्ट होगी, यानी चॉइस फिलिंग हम हमको कब से करनी है एंड जो प्रेफरेंसेस हैं वो सबमिट हमको कब से करने हैं। तो आपका जो ऑनलाइन राउंड होने जा रहा है, पहला round, first round of online counselling, उसका यहाँ पर शेड्यूल JKBOPEE ने जारी किया है, यानी डेट्स जारी की हैं। आपको ONLINE COUNSELLING कब से करनी है, आपको चॉइस फिलिंग कब से करनी है, आपको प्रेफरेंसेस ऑनलाइन सबमिट यहाँ पर कब से करने हैं। सो उसके डेट्स यहाँ पे आ चुकी हैं, आप देख सकते हो ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त से लेकर इकतीस अगस्त तक। सो अट्ठाईस अगस्त से लेकर इकतीस अगस्त तक, लेकिन अट्ठाईस अगस्त after three P M and to thirty first August midnight तक। सो यहाँ पर काउंसलिंग फ़ी के बारे में हम बात करेंगे, फिफ्टीन हंड्रेड आपका काउंसलिंग फ़ी है। सो ये इम्पोर्टेंट है कि काउंसलिंग फ़ी भी आपको पे करना पड़ेगा, ये भी आपको ऑनलाइन पे करना पड़ेगा काउंसलिंग फ़ी। सीट मैट्रिक्स भी आपका अपलोड होगा ऑनलाइन वेबसाइट पे, JKBOPEE की ऑफिशियल वेबसाइट पे। सो कुछ टाइम आप, थोड़ा बहुत टाइम आपको वेट करना पड़ेगा, वो भी JKBOPEE ऑफिशियल वेबसाइट पे आज ही अपलोड करेगा। एंड यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लाइक जिन बच्चों के डॉक्यूमेंट्स डेफिशिएंट हैं, like NEET score card, domicile certificate, DOB certificate, twelfth marks card, compulsory service bond, तो उनको यहाँ पर ONLINE COUNSELLING में पार्टिसिपेट, यहाँ पर वो ONLINE COUNSELLING में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन अगर वो बच्चे सिलेक्ट होते हैं तो एडमिशन के टाइम उनके पास ये डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, अदरवाइज़ उनका एडमिशन कैंसिल किया जाएगा। एंड जिन बच्चों ने यहाँ पर रिजर्व्ड कैटेगरी सर्टिफिकेट सबमिट नहीं की हैं तो उनको कन्वर्ट किया गया है ओपन मेरिट में। एंड यहाँ पर और भी यहाँ पर लिखा गया है कि जो यहाँ पर अपनी सब कैटेगरी यहाँ पर सबमिट नहीं कर पाए हैं तो उनको भी यहाँ पर एक्सक्लूड किया गया है from their respective sub categories. अब अगर किसी बच्चे ने कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड नहीं किया है तो वो यहाँ पर काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। स्पोर्ट सर्टिफिकेट के बारे में यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको पता है कि आप जो हमारा Jammu and Kashmir sports council है वही एक लिस्ट फॉरवर्ड करता है JKBOPEE को, तो उसमें उस लिस्ट में एस्पिरेंट्स का नाम होता है और वहाँ पर उनकी स्पोर्ट्स परसेंटेज होती हैं। अब जो बच्चे हैं जिनका नाम उस लिस्ट में नहीं है, यानी स्पोर्ट्स काउंसिल में नाम नहीं मतलब रखा है, तो उनको भी यहाँ पर ओपन मेरिट ट्रीट किया जाएगा।